बानिय अदेग जी मैं अपनी पार्टी अपना दलकी ओर से बानिय सरवोच लिएले के उस ताजा फैसले के खिलाब अपनी आपती दर्स करती हूँ अपनी असैमती दर्स करती हूँ जिसके माध्यम से उन्होंने कहा है कि राजियों को सरकारी नियुक्तियों में आरक्षण की विवस्था लागू करने का कोई विबाद नहीं है और प्रमोशन में आरक्षण का दावा करने का उनको अलिकार नहीं है अदेजी मैं कहना चाती हूँ कि SCST OBC के समिधान प्रदक्ष आरक्षण के खिलाव दिया गया ये कोट का आज तक का सबसे दुर्भागेपूर पैसला है और वंचित वर्गों के अधिकारों पर इससे भयानक उठारा घात और कोई भी नहीं हो सकता है मानिय अदेजी कोट के माधियम से SCST OBC के आरक्षण के खिलाव बार बार जो इस प्रकार के पैसले आते हैं उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारी नियाईकाल और नियाईपालिका के अंदर SCST और OBC का प्रतिनिद्व नहीं है इसलिए में अपनी पार्टी अपना दल्की और से बार बार ये मांग करती हूँ कि नियाईपालिका के अंदर SCST OBC का जो प्रतिनिद्व है उसको सुनिशिट किया जाए मानिय अधेजी संसत के पास ये अधिकार है कि कानून बनाकर ऐसे मामलों का निप्तारा करे इससे पहले भी एक परिस्थिती आई थी जब SCST OBC में सुप्रीम कोट के द्वारा बदलाव किया गया था और तब हमारी सरकार ने अध्यादेश लाकर और एक नया कानून बनाकर वंचित वर्गों के अधिकार को संवक्षित करने का काम किया था और आज एक फिर ऐसी ही भयावे स्किती खड़ी हुई है इसलिए मैं सरकार से मांग करना चाती हूँ मेरे पार्टी की ओर से कि इस मामले में त्वरिक हस्तक शेप करे और इस मामले का निप्तारा करे क्योंकि देश का वंचित वर्ग आज हाशिये पर खड़ा हुआ है और अपनी चुनी होई सरकार से यह उमीद करता है कि इस तरीके के पैसले जो बार-बार कोट के द्वारा दिये जाते हैं सरकार को इसके सामने इसमें सामने आकर वंचित वर्गों के अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए बहुत बहुत थैन्यवाद है A.T. Muhammad Bashir Friday Supreme Court judgment, yes sir, if that is implemented, the very principle of social justice will be geo-faradise. Now government is asking what they have to do. Government should not be a silent spectacle on this because the basic principle of social justice should be adhered in to. Sir, we all know the work participation, employment participation of ACST and minority OPC are very low in this country. If this is done, I am happy, happy the government. This court has government to give the review petition against this verdict. The government should, on behalf of CPM party, demand that the government should give the review petition and make a legislation regarding this if necessary. The Honorable Government to immediately address this issue because it's creating a confusion. I appreciate that. The Honorable Government to immediately address this issue because it's creating a confusion. I appreciate that.